फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे साढ़े तीन सौ एम्पियर की बड़ी वाली welding machine की winding किस तरह से करेंगे, उसके कनेक्शन किस तरह से करेंगे, सारी डिटेल आपको मैं ए टू जेड इस वीडियो में बताने वाला हूँ। हाय फ्रेंड, कैसे आप लोग? मैं हूं आपका दोस्त meraj और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube Channel.
तो फ्रेंड्स, ये है साढ़े तीन सौ एम्पियर की बड़ी वाली welding machine जिसका करंट हैंडल से घुमा के कम ज़्यादा करते हैं। ये इसका होल्डर का तार है और ये इसका न्यूट्रल का तार है, यानी अर्थ का तार है, और ये इसके दोनों मेन सप्लाई के तार हैं। आज हम इसका पोस्टमार्टम करने वाले हैं। ये डबल फेज से चलने वाली है, सिंगल फेज से ये नहीं चलती है। तो सबसे पहले इसका क्लैम्प को अलग कर देंगे खोल के, और इसके बाद इसकी जो कोर है ये निकाल लेंगे। कोर को इस हिसाब से निकालेंगे कि हमें बाद में लगाने में दिक्कत ना हो। तो जिस साइड से कोर निकाले जाएंगे उस साइड से ही कोर को क्लैम्प के अंदर रखते जाएंगे। इस तरह से कोर को निकालेंगे, पेचकस की सहायता से आराम आराम से कोर को निकालेंगे। कोर निकालने में सावधानी बरतें क्योंकि कोर अगर हाथ में लग जाएगी तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि ये कोर जो है जंक वाली होती है, यानी इस पर कार्बन बहुत ज़्यादा होता है। तो इस तरह से पेचकस से उठा के और प्लास से आराम आराम से कोर को निकाल लेंगे। ये welding machine डबल फेस से चलेगी। तो इस तरह से कोर को निकाल लेंगे और क्लैम्प के अंदर इसको फिट कर देंगे और इसको एक साइड को रख देंगे और इसके बाकी सारे कनेक्शन भी खोल लेंगे। उसके बाद हम इसकी फील्डें निकालेंगे। फील्डें निकालने से पहले साइड में ये देख लेंगे कि इसमें जो है लकड़ी की फच्चर वगैरह लगी है या नहीं लगी है, क्योंकि फील्ड अगर लूज़ होती है तो साइड में फच्चर लगा देते हैं। तो इस तरह से ये फच्चर वगैरह जो लगी है वो निकाल लेंगे। और ये फील्ड आप देख सकते हैं कस्टमर ने ही इस पर कॉटन टेप लपेटा था। तो उसके बाद दूसरी फील्ड निकाल लेंगे, जो इसमें साइड में ये लकड़ी लगी है उसको इस तरह से निकालेंगे और इस फील्ड को भी निकाल लेंगे। तो ये हमारे दोनों सेकेंडरी फील्डें निकल चुकी हैं, यानी मोटी वाली फील्डें निकल चुकी हैं। उसके बाद हम इसके बीच वाले मैकेनिज्म को निकालेंगे जिससे करंट कम ज़्यादा होता है। तो पहले हम इसको पलट लेते हैं और ये बोल्ट लगे हैं, इन बोल्टों को खोलेंगे। ये इक्कीस नंबर की चाबी के बोल्ट हैं और इस तरह से इसको बाहर निकाल लेंगे। ये लकड़ी का गुटका आप देख सकते हैं पूरी तरह से ये ख़राब हो चुका है। तो उसके बाद हम नीचे वाली प्राइमरी फील्ड है, यानी पतली वाली फील्ड को बाहर निकालेंगे। तो इसमें भी साइड में पच्चर लगी है, इसको भी बाहर निकाल लेंगे। और ये कचरा वगैरह है इसको भी हम हटा देंगे। और इन फील्डों को इस तरह से निकालेंगे। इस मशीन को पलटने के बाद लकड़ी के गुटके से आराम आराम से ठोकेंगे नीचे को और आराम आराम से इसको नीचे को निकालेंगे। इस वीडियो में आपको full detail A to Z बिल्कुल बारीकी से मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसको किस तरह से रिवाइंडिंग करेंगे, किस तरह से इसके कनेक्शन करेंगे और क्या-क्या इसमें सावधानी बरती जाती है। तो ये हमारी फील्डें निकल चुकी हैं और ये कचरा वगैरह आप हटा लेंगे और ये कोर इधर उधर ना फैले तो इसको हम तार से बांध देंगे। तो ये हमारी चारों फील्डें हैं। इसके ऊपर डबल कॉटन टेप लपेट रखा है कस्टमर ने ही। दो चार दिन पहले ही कस्टमर ने इसमें उस्तादी दिखाई थी, यानी फील्डें उसने निकालने के बाद और इस पर टेप लपेटा था, जिस वजह से ये फील्डें लूज़ रह गई। उसके बाद जैसे ही उसने चलाई तो इसका बाजा बज गया। तो आप देख सकते हैं इन फील्डों की हालत कितनी खस्ता हो चुकी है। तो अब हम फील्ड बनाने से पहले तो हमने यहाँ पर इसके गुटके बनवा लिए हैं नए। तो अब हम क्या करेंगे कि पहले इन गुटकों को टाइट करेंगे, क्योंकि हमें फर्मे का साइज़ भी लेना है फील्ड बनाने के लिए। तो पहले हम कोरों की सेटिंग कर लेंगे, क्योंकि अगर हम ऐसे ही साइज़ लेंगे इसका तो हमारा फर्मा बड़ा हो जाएगा और कॉइलें जो है वो लूज हो जाएंगी। तो ये हमने गुटका इसमें लगा दिया है, दोनों गुटके लगा देंगे, आराम से बढ़िया तरीके से इसमें टाइट कर देंगे। और इसके बाद हम यहाँ पर कॉटन टेप भी अभी लपेट देते हैं पहले ही। तो कॉटन टेप हम पूरा नहीं लपेटेंगे क्योंकि हमारी दो फील्डें नीचे पड़ेंगी, दो फील्डें ऊपर पड़ेंगी, क्योंकि बीच में हमारा करंट को कम ज़्यादा करने का सिस्टम लगा हुआ है। तो इस तरह से कॉटन टेप लपेट देंगे। कॉटन टेप हम डबल लपेट देंगे ताकि हम जब फील्डें फिट करेंगे तो फील्डें कटे ना, यानी अर्थ वगैरह ना हो पाए। तो इस तरह से इस वाली कोर पे भी कॉटन टेप लपेट देंगे। और इसके बाद दूसरी वाली कोर पर भी इसी तरह से कॉटन टेप लपेट देंगे, जिस तरह से हम इस वाली साइड लपेट रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इस तरह से दोनों कोरों पर कॉटन टेप लपेट दिया है। तो अब बात करते हैं हम इस कोर के साइज़ के बारे में। इस कोर की टोटल लंबाई 12 इंची है, इसको हम नोट कर लेते हैं। और इसकी चौड़ाई 3 इंची है, इसको भी हम नोट कर लेंगे। और इसकी मोटाई जो है 4 इंची 2 सूत है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 12 इंची लंबाई, 3 इंची चौड़ाई और 4 इंची 2 सूत चौड़ाई। तो अब हम इसका फर्मा बनाएंगे। फर्मे का साइज़ हम इतना लेंगे जिस साइड हमने कॉटन टेप लपेटा है। तो यहाँ पर हमने बना रखा फर्मा, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी चौड़ाई जो है वो 3 इंची 1 सूत रखी है हमने, कोर से 1 सूत फालतू हमने इसकी चौड़ाई रखी है।
और इस फर्मे की हाइट भी हमने तीन इंची एक सूत रखी है और इसकी लंबाई रखी है चार इंची तीन सूत, यानी हमने लंबाई और चौड़ाई जो है एक एक सूत बढ़ा दी है और जो है हाइट जो है इसकी एक सूत घटा दी है।
तो इसके ऊपर हमने एक पीवीसी का पेपर काट के लगा लिया है, जिससे हमें फील्ड को निकालने में आसानी हो, फील्ड इसमें फंसे ना। उसके बाद हम इस फर्मे को ठीए पे सेट कर लेंगे। यहाँ पर हमने साइड प्लेट लगाई, उसके बाद फर्मा लगा दिया, और उसके बाद दूसरा फर्मा लगा दिया और इस बोल्ट को टाइट कर दिया। तो ये हमारा फर्मा रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको तार का गेज करके दिखा देता हूँ। ये जिस उस्ताद ने भी बनाई है बहुत ही गजब welding machine बनाई है, क्योंकि ये चारों फील्डें जो हैं वो चारों फील्डें अलग-अलग साइज की हैं, यानी अलग-अलग गेज की हैं। तो ये सेकेंडरी फील्ड है, ये इस खांचे में भी नहीं आ रही है, ये इस खांचे में भी नहीं आ रही है। तो ये 3 नंबर गेज है, यानी इस फील्ड का गेज जो है वो 3 नंबर है। और ये दूसरी सेकेंडरी फील्ड है, ये इसमें नहीं आ रही है, इसमें भी नहीं आ रही है, और ये इसमें आ रही है, यानी 2 नंबर गेज है इस वाली फील्ड का दो नंबर गेज है। और अब हम प्राइमरी यानी पतली वाली फील्ड का गेज करेंगे तो यहाँ पर ये इस वाले खांचे में भी नहीं आ रही है और इस वाले खांचे में भी नहीं आ रही है और ये है नौ नंबर। और अब हम दूसरी पतली फील्ड का गेज करेंगे तो ये इस वाले खांचे में भी नहीं आ रही है, इस वाले खांचे में भी नहीं आ रही है। ये है सात नंबर। ये फील्ड किसी अजीब व गरीब मिस्त्री ने बनाई है, यानी चारों फील्डों का गेज बिल्कुल अलग अलग है, जबकि ऐसा नहीं होता है। प्राइमरी फील्डों का गेज एक होता है और सेकेंडरी फील्डों का गेज एक होता है। तो अब हम इसको सही तरीके से बनाएंगे। ये हमारे पास नया तार है जिससे हम मोटी वाली यानी सेकेंडरी फील्डें बनाएंगे। तो ये हमने यहाँ पर गेज लिया है तीन नंबर, ये गेज है तीन नंबर का।
और ये पतली वाली फील्डों के लिए वायर है जो कि आठ नंबर गेज है, यानी हम पतली वाली फील्ड आठ नंबर से बनाएंगे और मोटी वाली फील्ड तीन नंबर से बनाएंगे।
तो फील्ड बनाने से पहले हम यहाँ पर इस तरह से कॉटन टेप लपेट लेंगे ताकि हम जब फील्ड हमारी कंप्लीट हो जाए तब हम इस फील्ड को इस कॉटन टेप से बांध लेंगे और फर्मा खोलने के बाद हमारे फील्ड की टर्नें इधर उधर ना भागेंगी। तो इस तरह से कॉटन टेप बांध लें, ये धागा बांध सकते हैं आप चाहें तो। तो मोटी फील्ड बनाने के लिए कम से कम दो या तीन लोग चाहिए, लेकिन मैं यहाँ पर अकेला ही इसको बना रहा हूँ। तो पहली टर्न डालने से पहले इस तरह से लीड जितनी हमें निकालनी है उतनी लीड बाहर को निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ से इस तरह से प्लास से मोड़ लेंगे या किसी चीज़ से मोड़ लेंगे और इस तरह से इस लीड को सेट करेंगे और पहली टर्न हम डालना शुरू कर देंगे। पहली टर्न बहुत ही आराम आराम से डालेंगे क्योंकि पहली टर्न डालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। उसके बाद आप चाहें तो तेज़ी से भी बना सकते हैं और इस तरह से आराम आराम से इसको लपेटते जाएंगे, तारों की सेटिंग भी करते जाएंगे। तो ये हमारी एक लेयर तैयार हो चुकी है। तो अब हमारी एक लेयर में आठ टर्नें हो चुकी हैं। टोटल टर्नें डालेंगे हम इसमें बत्तीस यानी थर्टी टू। उसके बाद हम इसमें एक ब्लैक पेपर यानी काला पेपर, कोई भी काला पेपर लगा लेंगे। सात नंबर का लगा लें, चाहे तो आप दस नंबर का भी लगा लें। मैं यहाँ पर सात नंबर का काला पेपर यूज़ कर रहा हूँ। इस तरह से जितना पेपर चाहिए होगा उतना लगा लेंगे और नई लेयर डालना शुरू कर देंगे। लेकिन लेयर एक हो जाएगी तो उसको ठोकना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होगा। अगर नहीं ठोकेंगे तो फील्ड फूल के बहुत ज़्यादा मोटी हो जाएगी। और दूसरी लेयर भी हम इस तरह से डाल देंगे। यहाँ पर भी इस लेयर में सात टर्नें हो चुकी हैं। इस लेयर में हमें एक टर्न और डालनी है क्योंकि बीच में काफ़ी गैप है, तो इसको इस तरह से पेचकस से सेटिंग इसकी कर लेंगे और इसमें एक टर्न और बिठा देंगे और इसको ठोकने के बाद अच्छे तरीके से सेटिंग कर देंगे। हर लेयर डालने के बाद टर्नें आप ज़रूर गिन लें। इसमें हमारी आठ आठ टर्नें करके दो लेयरें हो चुकी हैं, टोटल सोलह टर्नें हो चुकी हैं।
और इसके बाद इसमें काला पेपर लगा लेंगे और तीसरी लेयर भी इसी तरह से डालेंगे। ये मोटी सेकेंडरी फील्ड बनाने के लिए कम से कम दो या तीन लोग चाहिए होते हैं, लेकिन मैं इसको अकेला ही बना रहा हूँ। इसको आराम आराम से लपेटते जाएंगे, बढ़िया तरीके से टाइट करके इसको लपेटेंगे और इसको अच्छे तरह से ठोकेंगे, बढ़िया तरीके से ठोकेंगे। जितना ठोक लेंगे उतनी ही फील्ड बढ़िया बनेगी और welding machine भी आवाज़ कम करेगी। तो ये हमारी तीन लेयरें कंप्लीट हो चुकी हैं। उसके बाद हम काला पेपर लगाएंगे और चौथी लेयर डालना शुरू कर देंगे। इसमें अगर बीच में गैप आए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप लास्ट टर्न डालने वाले होंगे, उससे पहले ही इसकी सेटिंग कर लेंगे। अगर लेयर बाई लेयर आए, यानी टर्न के बगल में टर्न आए तो अच्छी बात है, अगर बीच में गैप आ जाए टर्न हो गए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सारी टर्न डालने के बाद आप उसको पेचकस से सेटिंग कर लेंगे। तो ये हमारी चौथी लेयर भी कंप्लीट हो चुकी है, यानी टोटल टर्नें हमारी इसमें बत्तीस हो चुकी हैं। उसके बाद इसको इस तरह से लकड़ी का गुटका लगा के, ये पेचकस लगा के तार को मोड़ देंगे और तार को काट देंगे। तार काटने से पहले एक बार टर्नें ज़रूर गिन लें, टोटल टर्नें देख लें, टोटल लेयरें देख लें, कितनी लेयर हो चुकी हैं, कितनी टर्नें हो चुकी हैं। तो यहाँ पर हमने इसका तार काट दिया है। सारी टर्नें डालने के बाद इसको एक बार अच्छे तरीके से ज़रूर ठोक लें। उसके बाद हम इसकी मेन लीड में, लास्ट वाली लीड में थोड़ा नीचे करके एक धागा बांध लेंगे। धागा बांधने के बाद इसको एक दो बार राउंड घुमा देंगे धागे का, ताकि ये लीड इधर उधर ना भागे। लास्ट वाली लीड काटने के बाद थोड़ी लूज हो सकती है, तो उसको आप अच्छे तरीके से सेट कर लें। एक राउंड लेने के बाद धागे को उसी लीड में एक बार घुमा देंगे और फिर इसका राउंड लेंगे ताकि लीड इधर उधर ना भागे, और इसको बांध देंगे। अब हमने फील्ड बनाने से पहले जो कॉटन टेप डाला था फील्ड के नीचे, उस कॉटन टेप को खोलेंगे और इस तरह से उस टेप को बांध देंगे। कॉटन टेप को टाइट करके बांध दें ताकि फील्ड खोलने के बाद टर्ने इधर उधर ना भागें। और दूसरी साइड भी इसको बांध देंगे बढ़िया तरीके से। तो ये हमारी फील्ड बनके तैयार हो चुकी है। और इन लीडों को सीधा कर लेंगे ऊपर को, उसके बाद फर्मे को खोल देंगे और इसको बाहर निकाल लेंगे। तो ये हमारी फील्ड बनके तैयार हो चुकी है। अब हम बीच में जो गुटका है उसको निकाल लेंगे। गुटका निकालने से पहले ये देख लें, हल्का हल्का निकालें और निकालते टाइम ये देख लें कि कोई टर्न इसमें फंस के बाहर तो नहीं निकल रही है। लेकिन हमने इसमें पीवीसी पेपर लगाया था तो ये हमारी फील्ड आराम से निकल जाएगी। और एक फील्ड बनाने के बाद इसको कोर में डाल के देख लें कि ये फील्ड लूज़ है या टाइट है। अगर लूज़ हो तो फर्मे को थोड़ा छोटा कर लें घिस के, और टाइट हो तो फर्मे को थोड़ा बड़ा कर लें या फर्मे के ऊपर पेपर वगैरह लपेट लें। तो हमने दो सेकेंडरी फील्ड बना ली हैं। अब हम दो प्राइमरी फील्ड बनाएंगे, यानी पतली वाली। तो इसी तरह से फर्मे को फिट कर लेंगे साइड प्लेट लगाएंगे, फिर फर्मा लगाएंगे, दूसरी साइड प्लेट लगाएंगे, बोल्ट को टाइट कर देंगे। इसमें मैं आपको धागा बांध के दिखा रहा हूँ। तो उसी तरह से जिस तरह से हमने कॉटन टेप बांधा था, तो पहले हम फील्ड बनाने से पहले यहाँ पर धागा बांध लेंगे, इस तरह से बांधेंगे और इसको इस तरह से निकाल देंगे। हमारी पहले फील्ड थी, एक में सात नंबर वायर था और एक में नौ नंबर था, लेकिन ये हमारे पास आठ नंबर का वायर है। सेकेंडरी फील्ड हमने बनाई थी तीन नंबर से और प्राइमरी फील्ड बना रहे हैं हम आठ नंबर से। तो इसकी लीड को इस तरह से बांध लेंगे। पहली टर्न डालने में एहतियाती बरतें, आराम आराम से पहली टर्न डालेंगे और ये धागा जो लगाया हमने इसको ध्यान से सेट करते जाएं। हाँ, पहली लेयर में हम इसको सेट करेंगे, बाकी लेयर में सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आराम आराम से टर्ने डालते जाएंगे। आप चाहें तो गिन लेंगे, अगर नहीं भी गिनेंगे तो आप पूरी लेयर करने के बाद, यानी एक लेयर करने के बाद टर्ने गिन लेंगे। तो ये हमारी एक लेयर पूरी हो चुकी है। एक लेयर में हमारी अभी तक टर्ने आई हैं तेरह, तो इसमें हमारी एक टर्न और आ जाएगी। इसकी थोड़ी सी सेटिंग करेंगे, इसको ठोक ठाक के इसकी सेटिंग कर लेंगे और इस तरह से इसमें पेचकस से जगह बना लेंगे। एक टर्न इसमें आराम से आ जाएगी। तो इस लेयर में हमारी टोटल टर्नें आई हैं चौदह और इसमें हमें टर्नें डालनी है एक सौ बारह। और इसमें भी हम हर लेयर डालने के बाद काला पेपर लगा देंगे और टर्नों को नोट कर लेंगे ताकि हम भूल ना पाएँ कि कितनी लेयरें हो गई, कितने कितने लेयर की टर्नें हो गई। और उसके बाद दूसरी लेयर डालना शुरू कर देंगे। प्राइमरी फील्ड में हम डाल रहे हैं एक सौ बारह टर्नें आठ नंबर वायर से, और सेकेंडरी फील्ड जो हमने पहले बनाई थी उसमें हमने डाली है बत्तीस टर्नें तीन नंबर वायर से। तो ये वाली लेयर भी हमारी पूरी हो चुकी है। इसमें भी हमारी तेरह टर्नें आई हैं। इसको भी हम सेटिंग करके एक टर्न और डालेंगे, यानी हम इसमें भी चौदह टर्नें कर लेंगे। अगर एक टर्न कम आए यानी जगह ना हो तो आप उसमें ज़बरदस्ती ना करें, तेरह टर्नें ही डाल लें, यानी जितनी टर्नें भी आएँ, जितना आपका फर्मा होगा उसी साइज़ से इसमें टर्नें आएंगी। आप ये ना समझे कि इसमें चौदह ही टर्नें डालनी है या बारह डालनी है एक लेयर में, जितना फर्मा होगा, जितना मोटा वायर होगा जिस साइज़ का, उसी हिसाब से इसमें टर्नें आएंगी। और इसको भी नोट कर लेंगे। उसके बाद इसमें काला पेपर लगा लेंगे। उसके बाद आगे को टर्नें डालना शुरू कर देंगे। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ कि मैं अकेला किस तरह से इस फील्ड को बना रहा हूँ। यहाँ पर मैंने कपड़े की सहायता से तार को पैर के नीचे दबा रखा है, जिससे तार भी सीधा आ रहा है और मैं इसको अकेला ही बना पा रहा हूँ। तो ये हमारा तार में जोड़ आ चुका है।
तो इसको इस तरह से पेचकस डाल देंगे बीच में और तार को मोड़ देंगे ताकि ये लूज़ ना हो या आप किसी को पकड़वा दें। ये इसमें जोड़ आया नहीं है, मैंने आपको करके दिखाया कि अगर हमारी फील्ड में जोड़ आ जाए तो किस तरह से जोड़ को हमें लगाना होगा। नहीं तो मुझे कोई खुशी नहीं पड़ रही है कि इसमें जोड़ लगाना पड़े। मैं आपको दो जोड़ लगा के दिखाऊंगा कि बीच में जोड़ आए तो किस तरह से सेट करेंगे और अगर टॉप लेयर में यानी आखिरी लेयर में जोड़ आएगा उसको किस तरह से सेट करेंगे। तो इसको हमने इस तरह से बांध दिया है दोनों तारों को और ऊपर से एक स्लिप को चढ़ा देंगे।
तो ये लीड हमारी बीच में आई है, तो इसमें हमें सिर्फ इस जोड़ को बांध देना है और ऊपर से स्लीव चढ़ा देना है। ज़्यादा लंबा इसमें धागा नहीं छोड़ना है, छोड़ देंगे तो अच्छी बात है, नहीं छोड़ेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद इस तरह से इसमें टर्ने डालना शुरू कर देंगे। जोड़ आने के बाद एक दो टर्ने आराम आराम से डालेंगे, तार को ज़्यादा नहीं खींचेंगे। तो ये हमारी ये वाली लेयर भी पूरी हो चुकी है। हर लेयर को कंप्लीट होने के बाद ठोकना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर नहीं ठोकेंगे तो फील्ड बहुत ज़्यादा मोटी हो जाएगी और ऐसा भी हो सकता है कि दोनों फील्डें आपस में टकराएं। फिट करने के बाद कि एक फील्ड आ जाए और दूसरी फील्ड आपस में टकराए। तो इस लीड को हम इस तरह से मोड़ के ठोक देंगे। तो ये लेयर हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसमें काला पेपर लगा देंगे और इसमें टर्ने डाल देंगे आराम आराम से। और जब जोड़ आएगा तो उसके ऊपर भी इसी तरह से टर्ने चढ़ा देंगे। जोड़ के पास टर्ने थोड़ी मोटी लगेंगी तो उसको आराम से थोड़ा सा ठोक दें, ज़्यादा ना ठोकें, थोड़ा सा वो उठा हुआ दिखाई देगा। तो हम पेपर लगा के अगली लेयर डालना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको एक और जोड़ लगा के दिखाया है, ये हमारी आखिरी लेयर है। और आखिरी लेयर में अगर जोड़ आएगा तो उसको किस तरह से मैनेज करेंगे, तो उसी तरह से इसको बांधेंगे। लेकिन इसका धागा हमें जिस चीज़ से भी हम बांधेंगे उसका धागा हमें थोड़ा लंबा छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये आखिरी लेयर है। अगर हम इसको धागे को लंबा नहीं छोड़ेंगे तो ये जो है लीड उखड़ सकती है। तो इस तरह से इसको धागे को छोड़ देंगे और इसके ऊपर स्लिप चढ़ा के टर्ने डालना शुरू कर देंगे। जब टर्न घूम के आएगी तो धागे को इस तरह से सेट कर देंगे, यानी धागा जो है ये टर्नों के नीचे दब जाए। और इस तरह से अगली टर्न आएगी उसको भी इसी तरह से मैनेज कर लेंगे, यानी धागा हर टर्न के नीचे दबा देंगे। दो तीन टर्नें कम से कम धागे के ऊपर आ जाएं। तो ये हमारी लेयर कंप्लीट हो चुकी है और ये हमारी सारी लेयरें कंप्लीट हो चुकी हैं, यानी हमारी फील्ड कंप्लीट हो चुकी है। तो ये हमने तार को काट दिया है और इस लीड को हम इस तरह से धागे से बांध देंगे। बांधने के बाद दो चार राउंड धागे के घुमा देंगे और जैसे एक राउंड घूम कर के आएगा तो धागा जो है इसी लीड के, तो इसी लीड के चारों तरफ एक बार धागा घुमा देंगे और उसके बाद धागे को दो चार राउंड घुमा देंगे और धागे को बाँध देंगे। तो ये हमारी फील्ड बन के तैयार हो चुकी है। उसके बाद जो हमने धागा फील्ड बनाने से पहले डाला था उस धागे को बाँध देंगे इस तरह से, दोनों साइड धागे को बाँध देंगे। ये वाला धागा या कॉटन टेप नहीं डालेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर नहीं डालेंगे तो एक आदमी को इसको पकड़ना पड़ेगा जब हम जब हम फर्मा खोलेंगे। अब हम इस फर्मे को खोल लेंगे। अगर आप धागा ना डालें तो फर्मा निकालने से पहले यहाँ पर जो है चारों तरफ इसको बांध लें फर्मा निकालने से पहले। तो हमने यहाँ पर दो साइड बांध रखा है, तो अब हम फर्मा निकाल लेंगे। फर्मा निकालते टाइम ये ज़रूर देखेंगे कि फर्मे के साथ कोई टर्न फंस के नहीं आ रही है। ये हमारी टर्नें कुछ फंस के आ रही हैं तो इसको हम सेटिंग कर लेंगे और आराम आराम से फर्मा निकाल लेंगे। दो साइड हमने बांध रखा पहले ही और दो साइड हम इसको और बांध लेंगे धागे से, ताकि ये टर्नें इधर उधर ना भागें। तो इसको हमने चारों तरफ बांध लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी चारों नई फील्ड बन के तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसके ऊपर कॉटन टेप लपेटेंगे चारों फील्डों के ऊपर। तो इस तरह से इस पर कॉटन टेप लपेटेंगे। कॉटन टेप लपेटने से पहले आप जो है कॉइल को कोर के अंदर डाल के ज़रूर देख लेंगे कि कितनी लूज़ हमारी कॉइल है। अगर ज़्यादा लूज़ हो तो कॉटन टेप डबल लपेटेंगे, उससे भी ज़्यादा लूज़ होगी तो वह आपको बाद में सेटिंग करनी पड़ेगी, जिसको मैं आपको बताऊंगा आगे चल। और पूरी फील्ड पर कॉटन टेप लपेट देंगे फटाफट। तो ये हमारी एक फील्ड पर टेपिंग हो चुकी है। उसके बाद हम इसी तरह से दूसरी फील्ड पर टेपिंग करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी चारों फील्डों की टेपिंग हो चुकी है, एक, दो, तीन, चार। अब हम इसमें फील्डें फिट करेंगे। तो जो हमने कोर के ऊपर जो गुटके लगाए थे इन गुटकों को खोल लेंगे, दोनों गुटकों को खोल लेंगे। यहाँ पर हम चाहें तो एक बार और फील्ड को डाल के देख लेंगे। और जिस गुटके से हम वोल्टेज कम ज़्यादा करते हैं उसको यहाँ पर एक बार डाल के ज़रूर देख लेंगे, कहीं ऐसा ना हो कि मशीन फिट करने के बाद ये गुटका अंदर बाहर ना हो पाए। उसके बाद हम यहाँ पर दो सेपरेटरों का साइज लेंगे। यहाँ पर मैंने कार्टून का यूज़ किया है, यानी गत्ते का यूज़ किया है, उससे हम इस तरह से साइज़ इसका ले लेंगे, या आप चाहें तो पेंसिल से साइज़ ले लेंगे। और हम इसी तरह के दो सेपरेटर काट लेंगे। तो ये हमने दो सेपरेटर काट लिए और हमने एक साइड पेपर चढ़ा दिया है कोर के ऊपर। दूसरी साइड में आपको दिखा रहा हूँ किस तरह से लगाएंगे। इस तरह से पेपर को घुमाते जाएंगे, घुमाते जाएंगे और इसको टाइट करते जाएंगे। कोर से दो चार इंची ऊपर ही पेपर रखेंगे और इसको टेप से चिपका देंगे चारों तरफ से। उसके बाद जो हमने सेपरेटर काटे थे, एक सेपरेटर इसके अंदर डाल देंगे। इसको आराम आराम से नीचे लास्ट तक बिठा देंगे। उसके बाद हम इसके अंदर प्राइमरी फील्डें डालेंगे। यहाँ पर यहाँ पर हम इस तरह से आराम आराम से इसके अंदर प्राइमरी फील्ड को बिठा देंगे। उसके बाद दूसरी साइड भी हम प्राइमरी फील्ड ही डालेंगे। यहाँ पर हमने इसकी लीडें सीधी रखी हैं, यानी इसकी लीडें जो है हमने ऊपर की साइड रखी हैं। तो इसको हम ठोक के आराम से फील्डों को बिठा लेंगे। उसके बाद हमारी फील्ड अगर लूज़ होंगी तो हम इसके अंदर लकड़ी के गुटके छोटे-छोटे काट के लगा देंगे। तो लकड़ी के गुटके हम इस तरह से लगाएंगे कि लकड़ी के गुटके को पीवीसी पेपर जो होता है हमारा, उसके अंदर रख करके इसको ठोकेंगे। इससे हमें ये फ़ायदा होगा कि हमारी कॉइल का टेप नहीं फटेगा और ना ही ये काला वाला पेपर फटेगा। तो जौन सी भी फील्ड हमारी लूज़ होगी उसके चारों तरफ हम जो है इस तरह से पच्चर लगा देंगे ताकि हमारी फील्ड टाइट हो जाए। फील्ड बिल्कुल भी लूज़ नहीं होनी चाहिए, फील्ड बढ़िया तरीके से टनाटन तरीके से टाइट होनी चाहिए।
फील्ड को अच्छे तरीके से टाइट करेंगे, जितनी टाइट फील्ड होगी उतनी ही ये आवाज़ कम करेगी welding machine. अगर फील्ड लूज़ होगी तो welding machine बहुत ज़्यादा आवाज़ करेगी और ये कॉइलें भी बहुत ज़्यादा हीट हो जाएंगी। तो ये हमारी दोनों फील्डें फिट हो चुकी हैं बढ़िया तरीके से। उसके बाद इन दोनों सुराखों को हम खोल लेंगे पेचकस की सहायता से, इसमें हमें बोल्ट डालने होंगे। तो इसका ये सड़ा हुआ गुटखा था, इसको भी हमने नया बनवा लिया है। ये इस गुटके का ये वाला सिरा यहाँ पर लगेगा। इसको इस तरह से कोर के अंदर डाल देंगे और ये गुटखा लगा देंगे और इसके बाद इसका दूसरा वाला बोल्ट भी इसमें लगा देंगे इस तरह से। और इसके अंदर नहीं जाए तो इसको ठोक के आराम से बिठा देंगे और इसके बाद इसके अंदर इसका गुटखा डाल देंगे। और यहाँ पर हमारा बीच वाला जो गुटखा चलेगा वोल्टेज कम ज़्यादा करने का, उसकी जगह पर हमें यहाँ पर इसका पेपर काटना होगा। तो यहाँ पर हम इसका निशान लगा लेते हैं इस तरह से और जितनी जगह पर हमारा वो गुटखा चलेगा उतना पेपर हम काट लेंगे। चाहे तो हम चारों तरफ का काट सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ अंदर अंदर का काट रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर दोनों बोल्ट डाल देंगे इस तरह से और दोनों गुटके लगा देंगे लकड़ी के। और ये अंदर वाला सिस्टम, ये कोर का बना हुआ होता है गुटका, इसमें बीच में कोर होती है, ऊपर से दो लोहे की पत्ती होती है, बेल्ट होती है। तो इस तरह से ये बनाया जाता है और बीच में दो सुराख करके इसके अंदर इसमें चूड़ी से ये बनाया जाता है। उसके बाद इसके दोनों नट बोल्ट लगा देंगे और नॉर्मली इसको टाइट करेंगे, ज़्यादा टाइट अभी नहीं करेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर मोटी वाली फील्ड यानी सेकेंडरी फील्ड को डाल देंगे। फील्ड को इतने उठा लेंगे जितनी हमारे ऊपर कोर आ जाए इस तरह से। उसके बाद हम यहाँ पर ये फील्ड लूज़ है तो हम इसके अंदर लकड़ी की फच्चर लगाएंगे, लेकिन अगर हम फच्चर इस तरह से ठोकेंगे तो ये फील्ड अंदर को नीचे को बैठ जाएंगे। तो यहाँ पर हमने यहाँ पर एक लकड़ी का पटला लगा दिया है ताकि ये कॉइल नीचे को ना बैठ पाए ज़्यादा। तो जो हमारा अंदर का सिस्टम है अंदर बाहर होने वाला, वो कोर से लगेगा और फिर welding machine हमारी अर्थ हो सकती है। तो इस फील्ड को हम इस तरह से बढ़िया तरीके से टाइट कर देंगे
जितनी लूज़ होगी उतनी ही मोटी फच्चर लगाएंगे। अगर लूज़ नहीं होगी तो नहीं लगाएंगे, ज़्यादा लूज़, थोड़ी लूज़ होगी तो दो साइड फच्चर लगाएंगे, ज़्यादा लूज होगी तो चारों साइड फच्चर लगा देंगे। इस फील्ड की लीडें भी हमने ऊपर ही रखी हैं। अब हम दूसरी वाली फील्ड को इसी तरह से सीधी फील्ड फिट कर देंगे, यानी इसकी लीडें भी हम ऊपर ही रखेंगे और इसको भी टाइट कर देंगे फच्चर लगा के चारों तरफ से, जितनी लूज़ होगी उस हिसाब से इसको टाइट कर देंगे। उसके बाद हमने जो दो सेपरेटर काटे थे, एक सेपरेटर हमने नीचे लगा दिया, दूसरा सेपरेटर हम ऊपर लगा देंगे और जो ये काला पेपर है उसको चारों तरफ से काट लेंगे। दोनों कोरों का चारों तरफ का पेपर काट लेंगे इस तरह से, और ये कैंची से बीच में से थोड़ा ज़्यादा है, इसको हम कट कर देंगे। तो ये हमारी welding machine लगभग फिट हो चुकी है। अब हमें सिर्फ ऊपर की कोरें लगानी बाकी हैं। तो हमने जो कोरें सेट करके रखी थी उसी हिसाब से हम इसमें कोरें लगाते जाएंगे। अगर कोरें कम ज़्यादा हो तो आप गिनती के हिसाब से लगा दें, चार चार कोरें लगाएं या पाँच पाँच कोरें, जितनी भी जगह हो उतनी ही कोरें लगाएंगे। कोरें बहुत ही आराम से लगाएंगे, क्योंकि अगर हाथ में लग गई तो यहाँ पर टेटनेस हो सकता है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जंक होती है। एक कोर हमने इस साइड से लगाई है, अब हम अगली कोर इस वाली साइड से लगाएंगे इस तरह से। ये दो कोरें लग गई और इसको आराम से सेट कर लेंगे। अब हम तीसरी कोर इस वाली साइड से लगाएंगे। शुरू में तो हमें खांचे दिखते हैं, लेकिन जैसे जैसे कोरें फिट होती जाती हैं तो उसी हिसाब से कोर की टाइटनेस की वजह से खांचे बंद हो जाते हैं। कोर डालते समय ये खांचे आप ज़रूर देख लें कि बीच में कोई भी खांचा छूटने ना पाए। उसको पेचकस से फैला फैला के उसके अंदर कोरें डाल देंगे, क्योंकि अगर एक भी खांचा छूट गया और बाद में आप डालना चाहें बहुत ही मुश्किल है, यानी डाल ही नहीं पाएंगे, नामुमकिन समझे आप, बाद में आप डाल ही नहीं पाएंगे। और इसको आराम आराम से कोरों को फिट करते जाएंगे। दोस्तों वीडियो बनाने में मुझे आठ दस दिन लग गए इसको। शूट तो मैंने दो दिन में ही कर ली थी, लेकिन इसको एडिट करने में और इसको पूरी तरह से तैयार करने में मुझे आठ दस दिन लग गए, और भी बीच में बहुत सारे काम थे। यानी आप समझ सकते हैं कि वीडियो बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अभी ख़त्म नहीं हुई है, इसमें हम आपको कनेक्शन भी दिखाऊंगा, सब कुछ दिखाऊंगा, आप वीडियो को देखते जाइए। तो ये हमारी सारे कोरल फिट हो चुकी हैं। अब हम इसका क्लैम को फिट करेंगे, यानी ऊपर का जो फ्रेम है उसको फिट कर लेंगे। इसका एक साइड का बोल्ट टाइट करेंगे, उसके बाद दूसरी साइड का बोल्ट टाइट करेंगे और इस फ्रेम को ठोक के नीचे को लेवल कर लेंगे और दोनों साइड से बराबर बराबर बोल्टों को टाइट कर देंगे। बढ़िया तरीके से इसको टाइट कर देंगे। तो ये हमारा फ्रेम भी टाइट हो चुका है। और ये फालतू जो पेपर है इस पेपर को काट देंगे हम।
और नीचे वाला ये वाला पेपर ये भी फालतू ज़्यादा है कोने कोने, तो इसको भी काट के हम बढ़िया तरीके से सेटिंग कर लेंगे। तो ये हमारी welding machine फिट हो चुकी है, देखने में भी अच्छी लग रही है। तो इसमें एक जोड़ पीछे है, एक जोड़ आगे है। तो यहाँ पर हम इसका जोड़ लगाएंगे, फालतू तार काट देंगे। इसके ऊपर डबल धागा लिपटा होता है। इस, इस तरह से एक बार इस साइड को धागा उधेड़ेंगे और एक बार दूसरी साइड को धागा उधेड़ेंगे और इसको गांठें मार देंगे। दो के बाद इसका इस तरह से रिंग बनाएंगे, इसमें एक बोल्ट लगा देंगे। एक बार सर नीचे लगाएंगे, एक बार सर ऊपर लगाएंगे और इसमें बोल्ट लगा देंगे। और उसके बाद इसके ऊपर हम कॉटन टेप लपेट देंगे। अब हम welding machine को सीधा कर लेते हैं। ये इसका हैंडल है, इस हैंडल को हम लगा देंगे और इसका बोल्ट टाइट कर देंगे और इसको हम घुमा के देख लेंगे कि ये हमारा फ्री घूम रहा है। अगर फ्री नहीं घूम रहा है तो इसकी सेटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा फ्री घूम रहा है तो हम इन बोल्टों को टाइट कर देंगे और इसको घुमा के चेक कर लेंगे कि ये फ्री घूम रहा है। अगर फ्री नहीं घूम रहा है तो आप इसको चेक कर लें कि ये बीच में कहीं टकरा तो नहीं रहा है। तो ये हमारा फ्री घूम रहा है तो हमने भी यहाँ पर बोल्ट टाइट कर दिए हैं। अब हम इसके कनेक्शन करेंगे। ये हमारा सीरीज बोर्ड है। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, ये वाला वायर इसका नीचे वाला वायर है, ये वाला वायर इसका ऊपर वाला वायर है, ये वाला इसका नीचे वाला वायर है, ये वाला वायर इसका ऊपर वाला वायर है यानी बाहर वाला, ये वाला वायर इसका नीचे वाला वायर है, ये वाला वायर इसका ऊपर वाला वायर है, और ये वाला वायर इसका नीचे वाला वायर है, ये वाला वायर इसका ऊपर वाला यानी बाहर वाला वायर है। तो अब हम पहले सेकेंडरी फील्डों का यानी मोटी वाली फील्डों का कनेक्शन करेंगे जिसमें होल्डर और लीड लगती है। तो इसमें हमने एक अंदर वाला सिरा पकड़ा है और एक बाहर वाला, यानी एक शुरू वाला सिरा पकड़ा है और एक आखिरी वाला सिरा पकड़ा है। और यहाँ पर हमने इसमें एक लोहे की पत्ती लगा दी है, इसको हमने टाइट कर दिया है। उसके बाद हम दूसरी लीड जोड़ेंगे। यहाँ पर भी हमने इसमें एक शुरू वाला सिरा पकड़ा है और एक लास्ट वाला सिरा पकड़ा है और इसमें हमने एक लीड लगा दी है टेस्टिंग के लिए, जो हम बाद में खोल देंगे और इसके अंदर एक बोल्ट लगा के टाइट कर देंगे। तो ये हमारे एक अंदर का सिरा पकड़ा हमने, एक बाहर का सिरा पकड़ा, दोनों लीडें इसी तरह से पकड़ी हैं। तो ये हमारा एक लीड हो गई और एक न्यूट्रल हो गया।
ये कनेक्शन हमारे पैरेलल में है और प्राइमरी फील्डों के कनेक्शन हम सीरीज में करेंगे क्योंकि हमें इसे टू फेज में चलाना है।
अब हम इसकी प्राइमरी फील्ड यानी पतली वाली फील्डों के कनेक्शन करेंगे। ये हमने इसका बाहर वाला सिरा पकड़ा है, ये हमने इसका अंदर वाला सिरा पकड़ा है, यानी इसमें भी हमने अंदर बाहर के कनेक्शन किए हैं और इन दोनों को हमने शॉर्ट कर दिया। अब हमारी दो लीडें बची हैं, एक अंदर की लीड है और एक बाहर की लीड है। इसमें हमने सीरीज की लीड जोड़ दी है और ये हमने सीरीज बोर्ड में लगा दिया। यहाँ पर ये हमारा बल्ब जल रहा है, हमें लग रहा है कि ये बल्ब बहुत ज़्यादा तेज़ जल रहा है, तो इसको हम दूसरी साइड जो हमने लीड जोड़ी है उससे चेक करके देखेंगे। यहाँ पर ये बल्ब कम ज़्यादा नहीं हो रहा है, ब्लिंकिंग नहीं कर रहा है और और स्पार्क भी नहीं कर रहा, तो यानी ये कनेक्शन अभी गलत है। तो अब हम कनेक्शन चेंज करेंगे। ये हमने सीरीज की लीड निकाल दी है। अब हमने एक साइड का तार निकालेंगे, सिर्फ एक साइड का, उसके बाद हम यहाँ पर बाहर बाहर के कनेक्शन करेंगे, यानी जो लीड हमारी फील्डों के बाद में निकली है उन फील्डों को शॉर्ट कर देंगे आपस में। और ये हमने अंदर वाली लीड है जो हमारी सबसे पहले निकलती हैं उसमें हमने मेन सप्लाई लगा दी है। ये हमारा बल्ब थोड़ा कम जल रहा है, इसको हम टच करके देखेंगे तो यहाँ पर ये स्पार्क भी कर रहा है हल्का हल्का और बल्ब भी हल्का हल्का कम ज़्यादा हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बल्ब कम ज़्यादा हो रहा है। तो ये कनेक्शन हमारे ठीक हैं, लेकिन ये टू फेज़ के कनेक्शन है, यानी डबल फेज़ के। तो अब हम तार को हटा देंगे और अब हम इन लीडों की सेटिंग करेंगे। तो ये हमारी एक लीड सेट हो चुकी है, अब हम दूसरी लीड सेट करेंगे। ये हमारी एक लीड हो गई और एक न्यूट्रल हो गया। कोई सा न्यूट्रल बना सकते हैं और कोई सा भी होल्डर का तार बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है कि लीड ये है, अर्थ ये है। और अब हम जो है प्राइमरी फील्ड है यानी पतली वाली फील्डों के कनेक्शनों की सेटिंग करेंगे। तो ये हमारा जॉइंट हो चुका है और इसके ऊपर हम बाद में कॉटन टेप लपेट देंगे। तो ये हमारी दो लीडें हैं अंदर अंदर वाली, इसमें हमें मेन सप्लाई के तार देने हैं। यहाँ पर हम इसको डायरेक्ट में चेक कर लेते हैं मेन सप्लाई लगा के। ये हमने मेन सप्लाई लगा दी है और यहाँ पर ये हमने सेकेंडरी वाली फील्डों में उसमें हम इस तरह से प्लास पकड़ेंगे और यहाँ पर एक वेल्डिंग रोड लगा देंगे। ये हमारा देसी जुगाड़ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है वेल्डिंग बहुत कम कम कर रही है। इसका कारण ये है कि इसके कनेक्शन डबल फेस में है और इसको हम सिंगल फेस से चेक कर रहे हैं। तो इसको हम अभी डबल फेस से भी चेक करेंगे, लेकिन उससे पहले हम इसको इसकी बॉडी में फिट कर देंगे। तो ये इसकी बॉडी है तो ये हमने इसको बॉडी में भी फिट कर दिया है। अब हम इसको डबल फेस से चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डबल फेस में बढ़िया तरीके से वेल्डिंग कर रही है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है।
तो फ्रेंड इस तरह से आप साढ़े तीन सौ एम्पियर की डबल फेस welding machine की रिवाइंडिंग कर सकते हैं। अगर आप 80 एम्पियर या 150 ampere single phase welding machine की वाइंडिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने अलग वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे।